जल्द ही आने वाला है शादी शुदा जोड़ोगा पवित्र तोहार जीहां हम बात कर रहे हैं करवा चौद की अपने पती की लंबी उम्र के लिए रखा जाने वाला ये वरत हर महिला रखती है इस दिन आम महिला ही नहीं बल्कि हमारे चोड़े परदे से लेकर बड़े तक की अक्ट्रस इस भी पती की लंबी उम्र की कामना के लिए कर्वाचौत का वरत रखती है इस साल कहीं टीवी सेलेब्स शादी के बंधन में बंधे और इस बार वो अपना पहला कर्वाचौत सेलिब्रेट करने वाले हैं आईए बताते हैं आपको आखिर कौन है वो स्टार्स इस्टोरिकल शो चक्रवर्त इन अशो का समराट मेरानी गौर्वाकी का किरदार निभाने वाली सौम्या सेट इस साल शादी के बंधन में बंधी है उन्होंने अपने लॉंग टाइम बॉइफरेंड युएस बेस्ट फिल्मेकर अरुन कपूर से शादी की है आपको बता दें अगस्ट 2016 में उन्होंने सीक्रेट रोका सेरिमेनी की थी और 2017 की शिरवाट में उन्होंने शादी कर ली इस बार वो अपना पहला करवाचौत मनाने वाली है नागा अर्चुन फेम पूजा बैनर जी ने नैशनल लेवल विनर और अलंपिक मेडलिस संदीब सेजवाल से 20 साल फरवरी 28 को शादी की थी इन दोनों की जोड़ी काफी क्यूट लगती है इस बार पूजा भी करवाचौत का अवरत रखने वाली है सीरिल F.I.R. में चंदरमुखी चोटारा का किरदार निभाने वाली कवीता भी इस लिस्ट में शामिल है कवीता ने अपने लॉंग टाइम बॉइफ्रेंड रॉनित विस्वास से शिव मंदिर के दारनाथ में शादी की थी उनकी सीक्रेंट मैरिज थी कवीता ने अपनी शादी में बहुत कम लोगों को ही बुलाया था उडान सीरिल से अपनी पहचान बनाने वाली गीनी ने अपने बॉइफ्रेंड परमींदर सिंग से इसी साल शादी की इस कपलें दिल्ली के गुरु द्वारे में प्राइविट मैरिज की थी इसके बाद उन्होंने रिसेप्शन रखी जिसमें कई टीवी स्टार्स भी शामिल हुए सीरिल इशक बाज में टिया का रोल प्ले करने वाली नवीना ने भी इसी साल शादी की थी उनकी अच्छानक से इंगेजमेंट की खबर सुन कर सभी हैरान रहे गे थे ये जोड़ी साथ में काफी प्यारी लगती है और इस बाद नवीना भी पहला करवा चौत मनाने वाली है इस साल सीरियल साथ निभाना साथिया की एक्ट्रिस रश्मी सिंग का भी पहला करवा चौत होने वाला है उन्होंने अपने बॉइफ्रेंड अजशिर वास्तफ से फरवरी 23 को शादी की थी आपको बता दे इनकी शादी नेनी ताल में हुई थी इसके लावा और भी ऐसे कई साथ हैं जो इस बार अपना पहला करवा चौत मनाने वाले हैं जैसे प्रिया भतीचा, पांची बोरा, शिरीना साब्याल आपको हमारी स्टोरी कैसी लगी हैं हमें कमेंट करके बताना मत भूलिएगा तब तक के लिए देखते रहिए इल्लमेफ नियूज